नमस्कार, वंदे मातरम। स्वागत है आप सभी का आपके अपने channel BSc AIM WITH SHIVAM में, और मैं शिवम दुबे आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे बहुत शानदार तरीके से जो आपका विषय है direct and indirect tax structure in India. बिल्कुल minor subject जो हो जाता है, बिल्कुल सारी चीज़ें बहुत ही बेहतरीन तरीके से पढ़ेंगे। BA BSc BCom 1st year 1st sem के जो विद्यार्थी हैं बहुत ज़्यादा कमेंट कर रहे थे और कह रहे थे कि ये जो विषय है हमें बिल्कुल करवा दीजिए सर, और बहुत ज़्यादा कहीं ना कहीं आपको डर जो है वो बिल्कुल बना हुआ है। आप बिल्कुल मत डरें, सारी चीज़ें बहुत बेहतरीन तरीके से आपको करवाई जाएंगी और करवा भी रहे हैं। NEP 2020 के अकॉर्डिंग जो आपका बदला हुआ पाठ्यक्रम था उसमें ये minor subject जो है आपके लिए जोड़े गए हैं। 28 मार्च 2022 से जो आपके एग्ज़ाम हैं उनमें बैठने वाले सभी बच्चों को एग्ज़ाम की अग्रिम शुभकामनाएँ और साथ ही होली उत्सव की भी बहुत बहुत बधाई। ठीक है, तो अब हम स्टार्ट करते हैं वीडियो को, और ऑब्जेक्टिव जो है आपका ये पेपर होगा, बिल्कुल सारी चीज़ें बहुत ही हम बेहतरीन तरीके से हम पढ़ने वाले हैं। और पहले हम डिटेल्स पढ़ेंगे, इसके बाद जो है वो क्वेश्चन भी लगा लेंगे। इस वीडियो से बाहर आपका एग्जाम जो है वो नहीं जाएगा, मुझे पता है एग्जाम कहाँ तक खेल सकता है। सभी कंसेप्ट को बिल्कुल ध्यान में रखते हुए सारी चीज़ों को बेहतरीन पढ़ेंगे, जीरो से पढ़ेंगे, बिल्कुल हीरो लेवल तक पढ़ेंगे, कुछ भी नहीं छूटेगा, सारी चीज़ें बिल्कुल बेहतरीन हो जाएंगी। जो आपको नहीं आता है आप अपने नोट्स बना लें, बिल्कुल लिख लें, क्योंकि एग्जाम टाइम पे जो है आपके अपने नोट्स वॉन वीटा साबित होते हैं। तो देखो सबसे पहले देख लेते हैं direct tax क्या होते हैं। भाई तो direct tax को हम हिंदी में कहते हैं प्रत्यक्ष कर और अप्रत्यक्ष कर कहते हैं indirect tax को। ठीक है, चलो समझ गए होंगे आप। प्रत्यक्ष कर जो है, अगर हम बात करें प्रत्यक्ष कर है ना, तो प्रत्यक्ष कर किस पर लगाया जाता है? तो प्रत्यक्ष कर जो होता हो जाता है, प्रत्यक्ष कर व्यक्ति की आय और धन पर लगाया जाता है। अगर आपसे पूछते हैं कि किस पर लगाया जाता है तो आप राइट कर देना वहां पे कि आय और धन पर लगाया जाता है। ठीक है, कौन कौन से कर प्रत्यक्ष कर में आते हैं? तो भाई आयकर जो है, संपत्ति कर जो है, या फिर उपहार कर या भाग कर, हम इन सब की बात करें अगर तो ये सारे के सारे जो हैं प्रत्यक्ष कर हैं। ठीक है, चलो नेक्स्ट पढ़ेंगे अप्रत्यक्ष कर किस पर लगाया जाता है। बिल्कुल सीधा सीधा पॉइंट टू पॉइंट हमने आपके लिए राइट करे हैं। देखो अप्रत्यक्ष, अप्रत्यक्ष कर जो होता है उस व्यक्ति पर लगाया जाता है जो वस्तुओं और सेवाओं का उपभोग करता है। मतलब जो वस्तुओं और सेवाओं का उपभोग करने वाला होता है उसे हम अंतिम कहते हैं कि अंतिम ये ग्राहक है, इसके बाद उस पर कोई कर नहीं देगा। जो मतलब उसका उपभोग करने वाला व्यक्ति है, जो सेवाएं लेता है, वो उस वस्तु का कर जो है वो पे करता है। ठीक है, कौन कौन सी, जैसे हुआ बिक्री कर या हुआ सेवा कर। अगर हम बात करें बिक्री कर की, आगे बताएंगे आपको बिक्री कर जो है पहले दिया जाता था, अब सब कुछ चीज़ें जो है जीएसटी में 1 जुलाई 2017 से जो है जीएसटी जो लागू हो गई थी, तो सब कुछ उसी में कर को सम्मिलित कर दिया गया है। सबसे पहले दो महत्वपूर्ण पॉइंट जो है हमने राइट किए हैं, वो जान लेते हैं।
प्रत्यक्ष कर का जो भार है गैर हस्तांतरणीय कहलाता है। मतलब इसका मतलब ये है कि जो प्रत्यक्ष कर जिस वस्तु पर, जिस व्यक्ति पर लगाया जाता है उसी व्यक्ति को देना पड़ेगा, इसे हम किसी और संस्था या किसी व्यक्ति द्वारा ये जो है टैक्स कबूला नहीं जाता है, है ना। और अप्रत्यक्ष कर की बात करें, ये हस्तांतरणीय है, किसी और व्यक्ति या संस्था पर ये जो है हस्तांतरण हो सकता है इस टैक्स का, ठीक है। चलो अब बात करें जीएसटी टैक्स जो है वो कौन सा टैक्स है, प्रत्यक्ष कर है क्या, दूसरा अप्रत्यक्ष कर है क्या, या दोनों ही है प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष कर, या नंबर फोर कोई नहीं। तो हम बात करें जीएसटी जो है आपका अप्रत्यक्ष कर है, ठीक है। जीएसटी क्या है अभी, अप्रत्यक्ष कर है। और पहले बहुत सारे कई तरह के जो है वो टैक्स लगाए जाते थे, लेकिन सरकार ने क्या किया, सबको खत्म कर दिया और indirect tax जो है जिसे हम जीएसटी कहते हैं बना दिया है, ठीक है। चलो जीएसटी की अगर हम फुल फॉर्म की बात करें तो हो जाएगी इसकी गुड्स सर्विस टैक्स, ठीक है। चलो अब हम पढ़ते हैं कौन कौन से जो कर हैं वो प्रत्यक्ष कर में सम्मिलित हैं, ठीक है, या फिर हम कह सकते हैं कि जो प्रत्यक्ष कर हैं उनके क्या प्रकार होते हैं। तो अब हम पढ़ लेते हैं ये सारी चीज़ें, बिल्कुल ठीक है, सब कुछ बिल्कुल बारीकी से पढ़ रहे हैं, सारी चीज़ें, कहीं से भी एग्जाम्स में जो क्वेश्चन है वो हमारे छूटने नहीं चाहिए, बच नहीं सकते हैं क्वेश्चन यहाँ से। देखो प्रत्यक्ष करों में वे कर शामिल होते हैं जिनका भुगतान जो है आप सीधे सरकार को करते हैं, ठीक है। प्रत्यक्ष कर कौन से होते हैं, ऐसे कर होते हैं जिनका सीधा सीधा जो भुगतान है आप डायरेक्ट गवर्नमेंट को करते हैं। और ये लगाती कौन है भाई, सी वी डी टी जो है वो ये कर लगाती है, ठीक। चलो प्रत्यक्ष कर जो है व्यक्ति व्यक्तिगत रूप से किसी व्यक्ति पर लगाए जाते हैं, ठीक है, जिस पर लगाए जाते हैं उसी को ही पे करना होता है, इन्हें किसी अन्य व्यक्ति या संस्था को नहीं जाता, नहीं दिया जाता है। इसका मतलब ये है कि कोई और दूसरा इन्हें नहीं दे सकता, जिस पर लगेगा उसी को टैक्स देना पड़ेगा, ठीक है। चलो इन्हें गैर हस्तांतरणीय टैक्स का, इसीलिए इन्हें क्या कहते हैं, गैर हस्तांतरणीय कर भी कहते हैं। अब कौन कौन से कर हैं, आप ये बहुत अच्छे तरीके से अपनी कॉपी में राइट कर लें। नंबर वन हो जाएगा आपका आयकर, ठीक है, कौन हो जाएगा भाई, आयकर। आयकर जो है वो आपको प्रत्यक्ष कर के अंतर्गत आता है, ठीक है। धन कर भी आता है प्रत्यक्ष कर के अंतर्गत। उपहार कर बात करें, पूंजी या लाभ कर, एस I T की बात करें अगर, सिक्योरिटी ट्रांजैक्शन टैक्स जो होता है एस I T, ये भी है आपका प्रत्यक्ष कर के अंतर्गत आता है। लाभांश कर, कॉर्पोरेट कर या अनुलाभ कर की अगर हम बात करें तो ये सारे के सारे जो कर होते हैं, आप स्क्रीनशॉट वगैरह ले सकते हैं, ये सारी चीज़ें जो है प्रत्यक्ष कर के अंतर्गत आती हैं, ठीक है। अब हम पढ़ लेते हैं कि अप्रत्यक्ष कर के अंतर्गत कौन कौन सी चीज़ें आती हैं। देखो भाई, प्रत्यक्ष कर के अंतर्गत तो हमने पढ़ लिया कौन कौन आता है, अब अप्रत्यक्ष कर क्या है, देखो पहले सबसे पहले जान लेते हैं अप्रत्यक्ष कर जो है वो है क्या। अप्रत्यक्ष कर जो है मूल रूप से ऐसे कर हैं जो किसी व्यक्ति की आय पर सीधे नहीं लगाए जाते, है ना। ये क्या होते हैं, व्यक्ति की आय पर सीधे नहीं लगाए जाते हैं। देखो अब जब सीधे नहीं लगाए जाते तो कैसे है फिर, लेकिन अप्रत्यक्ष रूप से व्यक्ति द्वारा खर्च पर जो व्यय होता है, जो आप खर्च करते हैं उस पर जो व्यय होता है उस पर ये लगाए जाते हैं, ठीक है। चलो अब ये कैसे लगाए जाते हैं, इन्हें देखो, इसे अंतिम उपयोगकर्ता कहा जाता है, है ना, क्योंकि इसके बाद अब फिर वो कोई और उसे नहीं करता है, ये लास्ट फाइनल पे कर देते हैं। और यह अंतिम कस्टमर ग्राहक भी होता है, इसे अप्रत्यक्ष कर का भुगतान, जो भुगतान जो है वो अप्रत्यक्ष कर का करता है, है ना। जैसे आपने मान लो कोई भी वस्तु खरीदी है, है ना, अगर आप कोई वस्तु खरीदते हैं तो उस पर जितने भी सारे कर होते हैं तो वो कहीं ना कहीं आपको उस माध्यम से देने पड़ेंगे, ठीक है, अप्रत्यक्ष कर के माध्यम से। तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना अगर आपको अच्छा लग रहा हो तो, है ना, क्योंकि BSc AIM WITH SHIVAM platform के माध्यम से हम बिल्कुल आपसे बात कर रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें क्या है कि आपके ऐसे सब्जेक्ट हैं जो आपको हो सकता है यूट्यूब पर कहीं इतने बेस्ट तरीके से ना मिल रहा हो, तो पूरी जान लगा करके बेस्ट कंटेंट जो है हमने लाने की कोशिश आपके लिए करी है, ठीक है। देखो अप्रत-, अप्रत्यक्ष कर में आने वाले जो कर होते हैं, टैक्स होते हैं, कौन-कौन से हैं हम जान लेते हैं। जीएसटी, जीएसटी की बात करें, goods service tax, goods and service taxes जो होते हैं ये भी आपका कहीं ना कहीं अप्रत्यक्ष टैक्स है। सेवा कर की बात करें या बिक्री कर की बात करें, सीमा शुल्क की बात करें अगर हम, और वैट की बात करें, वैल्यू एडेड टैक्स, अगर वैट की बात, बात करें या फिर स्टाम्प शुल्क की बात करें या टोल टैक्स की बात करें, तो ये सारे के सारे जो कर हैं आपके अप्रत्यक्ष कर कहलाते हैं, जिन्हें indirect tax भी कहते हैं। बहुत अच्छे तरीके से, बेहतरीन तरीके से नोट्स में लिख लें, ठीक है। अब बैट क्या है, बैट के बारे में सुन लो, हो सकता है किसी ने इसके, अ, ये बैट पहले सुना हो या ना भी सुना हो किसी ने अगर पहले, तो देखो इस कर, इस कर की जगह जीएसटी लागू किया गया है। क्या लागू किया गया है? इस कर की जगह जीएसटी। लेकिन पेट्रोल हुआ, डीजल हुआ, शराब या सिगरेट पर यह कर जो है अभी भी लगाया जाता है, ठीक है। चलो, मनोरंजन कर हो, टोल टैक्स हो या स्टाम्प शुल्क हो, सीमा शुल्क हो, वैट हो, सेवा कर हो, जीएसटी हो, ये सारे के सारे जो कर हैं आपके अप्रत्यक्ष कर या indirect tax में आते हैं। कर क्यों देना चाहिए, करों का भुगतान करने की, करने से क्या लाभ है, ये भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन हो जाता है आपके माइंड में। बिल्कुल सारी चीज़ें पढ़ेंगे, कहीं से डाउट ही नहीं रह जाएगा आपका, कुछ ऐसा क्वेश्चन हो ही नहीं सकता जो आपका छूट जाए। कोशिश करेंगे, ठीक है, कि कुछ भी ना छूटे। वास्तव में कर वह ईंधन है, कर क्या है, कर वह ईंधन है जिस पर देश काम करता है, ठीक है। क्यों काम करता है? और कर का उपयोग सरकार जनता के लिए रोजगार कल्याण को सुनिश्चित करने के लिए करती है कि उसे नए नए जनता को रोजगार के अवसर दे सके या जनता के कल्याण की भावना को कहीं ना कहीं वो ध्यान में रख करके ये कर जो है वो लिए जाते हैं, ठीक है। तो कर टैक्स है क्या, देखो पहले तो यही जान लो। कर एक क्या है, कर एक अनिवार्य शुल्क या वित्तीय शुल्क है जो किसी व्यक्ति या सरकार द्वारा सार्वजनिक कल्याण के लिए राजस्व एकत्रित करने के लिए लगाए जाते हैं, ठीक है। ये क्यों लगाए जाते हैं? स-, राजस्व एकत्रित करने के लिए और सार्वजनिक कल्याण के लिए। कुछ लोग हो सकते हैं जो कह रहे होंगे कि जो वीडियो है बहुत ज़्यादा सब फास्ट पढ़ाते हैं आप। हाँ, फास्ट इस वजह से मैं पढ़ा रहा हूँ क्योंकि एग्जाम आपके सर पे है, है ना। अगर आपको फास्ट लग रही है तो आप रोक रोक करके वीडियो लिख, वीडियो से नोट्स आप बना सकते हैं, ठीक है। फास्ट वीडियो हो सकती है, मैं मानता हूँ इस बात को।
दो प्रकार के टैक्स होते हैं, एक प्रत्यक्ष कर, दूसरा अप्रत्यक्ष कर। आशा करता हूँ आप बहुत बेहतरीन तरीके से सारी चीज़ों को समझ रहे होंगे और बारीकी से आप लिख भी रहे होंगे। अब देखो, रात लेकिन जो कर होते हैं, चाहे प्रत्यक्ष कर की बात करें या अप्रत्यक्ष कर की, दोनों ही राज्य सरकार या केंद्र सरकार द्वारा लगाए जाते हैं, ठीक है। अब हम पढ़ते हैं कि राज्य सरकार द्वारा कौन-कौन से लगाए जाते हैं और केंद्र सरकार द्वारा कौन-कौन से लगाए जाते हैं, क्योंकि यहाँ से भी आपके क्वेश्चंस एग्जाम में पुट अप हो सकते हैं, ठीक है। तो देखो, राज्य सरकार द्वारा सबसे पहले जान लेते हैं केंद्र सरकार द्वारा जो कर लगाए जाते हैं वो। देखो, उत्पादन शुल्क की बात करें, निगम कर की बात करें, आयकर की बात करें या संपत्ति कर की बात करें या सीमा कर की बात करें, तो ये सारे के सारे जो कर हैं वो केंद्र सरकार द्वारा लगाए जाते हैं, ठीक है। चलो अब हम बात करते हैं राज्य सरकार द्वारा लगाए जाने वाले जो कर हैं उनके बारे में। भू राजस्व कर की बात करें, बिक्री कर, स्टाम्प कर, पथ कर या मोवा कर, मोटर मोटर वाहन कर की अगर हम बात करें तो ये सारे के सारे जो कर होते हैं वो राज्य सरकार द्वारा लगाए जाते हैं। किसके द्वारा लगाए जाते हैं भाई? राज्य सरकार, ठीक है। स्टेट गवर्नमेंट इन टैक्स इन टैक्सेस का क्या करती है, मूल्य निर्धारित करती है और वही इन्हें लगाती है। अब हम कुछ क्या करते हैं, कुछ प्रश्न एमसीक्यू के फॉर्म में लगा लेते हैं, क्योंकि हो सकता है बहुत सारे बच्चे भड़बड़ा रहे हो कि भाई एमसीक्यू तो पेपर होना है, ऑब्जेक्टिव पेपर होना है और सर लगे थ्योरी पढ़ाने। नहीं, ऐसा नहीं है। देखो, अगर हम थ्योरी नहीं पढ़ेंगे, डिटेल्स नहीं जानेंगे तो कैसे ऑब्जेक्टिव लगा लेंगे। हो सकता है आपको सारी चीज़ें बहुत बेहतरीन तरीके से क्लियर हो गई होंगी, ठीक है। चलो अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर वन की। आपको बताना है निम्न में से अप्रत्यक्ष कर नहीं है, ठीक है। आपको बताना है इनमें से अप्रत्यक्ष कर कौन सा नहीं है। नंबर वन ऑप्शन है सीमा शुल्क, नंबर दो है बिक्री कर, नंबर तीन है स्टाम्प शुल्क और नंबर चार है आयकर, ठीक है। आप आंसर करें इसका, इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, ठीक है। अगर आपने पहले से पढ़ा है या आपने अगर अभी पढ़ लिया है तो आपको पता चल गया होगा कि देखो आपको गौर करना है, कई बच्चे ऐसे होंगे जो अप्रत्यक्ष कर नहीं है, वो देख रहे होंगे अप्रत्यक्ष कर है, तो देखो सीमा शुल्क भी अप्रत्यक्ष कर है, बिक्री कर ये भी है, स्टाम्प शुल्क ये भी अप्रत्यक्ष कर है, केवल आयकर जो इसमें है, केवल इसमें जो आयकर है वो क्या है आपका अप्रत्यक्ष कर नहीं है। आप गौर से पढ़ना, नहीं है हमने पूछा था, है नहीं पूछा था, नहीं है पूछा था, ठीक है। चलो तो आयकर क्या है इसका राइट आंसर हो जाएगा। और अप्रत्यक्ष कर इसमें कौन नहीं है भाई, तो आयकर इसमें अप्रत्यक्ष कर नहीं है। जब आयकर अप्रत्यक्ष नहीं है तो कौन है भाई, आयकर जो है प्रत्यक्ष कर है। अब देखो अप्रत्यक्ष कर होते कौन कौन से हैं, सेवा कर, बिक्री कर, सीमा शुल्क, VAT value added tax, stamp शुल्क, टोल टैक्स या मनोरंजन कर की बात करें तो ये सारे के सारे जो कर होते हैं वो अप्रत्यक्ष कर होते हैं, ठीक है। आपके लिए क्वेश्चन है, बताना आपको है कि मनोरंजन कर जो है वो केंद्र सरकार लगाती है या राज्य सरकार लगाती है, कमेंट करके जरूर बताएं। और अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो आप ज़रूर हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं हमारे भी अपने चैनल को BSc AIM WITH SHIVAM, अपने परिवार को जो बिल्कुल बात करता है देश हित में, राष्ट्र हित में, फ्री शिक्षा की, बिल्कुल ईमानदारी से। अगर आप सच में बहुत बेहतरीन तरीके से अपनी पढ़ाई करना चाहते हैं और सच में कुछ सीखना चाहते हैं तो आप ज़रूर सब्सक्राइब कर लें अपने चैनल को। और अगर नहीं सीखना चाहते हैं या फिर ऐसे ही सारी चीज़ें तो बिल्कुल सब्सक्राइब मत करें, ठीक है।
हम बात करें क्वेश्चन नंबर दो की, निम्न में प्रत्यक्ष कर नहीं है। भाई कौन सा कर जो है वो प्रत्यक्ष नहीं है? तो क्या उपहार कर, दूसरा आयकर, तीसरा धन कर या चौथा सेवा कर। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर देखो फिर से आपको देखना है, प्रत्यक्ष कर नहीं है, है ना। हम बात कर रहे हैं भाई प्रत्यक्ष कर इनमें से कौन नहीं है, ठीक है। तो बाकी के जो कर हैं वो कैसे होंगे? प्रत्यक्ष होंगे, है ना। देखो उपहार कर जो है प्रत्यक्ष कर है, आयकर जो है प्रत्यक्ष कर है, धन कर की बात करें तो ये भी प्रत्यक्ष कर है। केवल सेवा कर जो है वो प्रत्यक्ष कर नहीं है, और जब सेवा कर प्रत्यक्ष कर नहीं है तो कौन सा है? ये हो जाएगा आपका अप्रत्यक्ष कर, ठीक है। indirect tax की हम बात करते हैं। अब प्रत्यक्ष कर होते कौन कौन से हैं? देखो उपहार कर प्रत्यक्ष है, उपहार कर क्या है? प्रत्यक्ष कर है। आयकर बात करें तो आयकर प्रत्यक्ष है, धन कर भी है, और इनके अलावा पूंजी लाभ कर एसआईटी जो है, ठीक है, और कॉर्पोरेट कर ये भी है, लाभांश कर की बात करें या अनुलाभ कर की बात करें तो ये सारे के सारे क्या हो जाते हैं भाई? आपके प्रत्यक्ष कर हो जाते हैं, ठीक है। आप बहुत अच्छे तरीके से पढ़ रहे हैं, ठीक है। चलो गैर हस्तांतरणीय कर क्या है भाई? देखो गैर हस्तांतरणीय ऐसे कर जो कैसे कर होते हैं बताओ? गैर हस्तांतरणीय, हम्म, गैर हस्तांतरणीय कर ऐसे कर होते हैं जिन्हें केवल जिस व्यक्ति पर लगाए जाएं वही दें, कोई और ना दे। तो ऐसा तो कर सिर्फ प्रत्यक्ष कर ही होता है ना। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा प्रत्यक्ष कर, है ना, ठीक है। देखो हस्तांतरणीय कर की बात करें, ऐसे कर, है ना, हस्तांतरणीय कर है कौन कौन से हैं? नंबर वन अप्रत्यक्ष कर, नंबर दो प्रत्यक्ष कर, नंबर तीन कोई नहीं, या नंबर चार पहला व दोनों, दूसरा दोनों, मतलब या दोनों ही है। देखो हस्तांतरणीय टैक्स वो कर होते हैं जो किसी दूसरे व्यक्ति, है ना, दूसरे व्यक्ति विशेष पर क्या होते हैं, संस्था पर या किसी व्यक्ति पर हस्तांतरण किए जा सकते हैं, ठीक है। जैसे कि आप कोई वस्तु खरीदते हैं, ठीक है, तो उस वस्तु को जो जिसने विक्रेता ने खरीदा होगा उसने टैक्स दिया होगा, लेकिन वो अपने अपने टैक्स के साथ साथ के साथ साथ क्या करेगा कि आपको अगर वो वस्तु बेचेगा तो सारा टैक्स मैक्स उसमें लगा करके आपको क्या करेगा, वो बेच देगा, ठीक है। तो हस्तांतरणीय टैक्स जो है वो क्या होते हैं भाई? अप्रत्यक्ष कर जिन्हें हम कहते हैं। तो हस्तांतरणीय कर की बात करें तो ये अप्रत्यक्ष कर है जो किसी दूसरे व्यक्ति पर क्या कर सकते हैं, ढाले जा सकते हैं। प्रत्यक्ष कर की अगर हम बात करें, गैर हस्तांतरणीय, ये आपका क्वेश्चन ये भी रह गया था, गैर हस्तांतरणीय कर क्या है भाई? तो गैर हस्तांतरणीय कर ऐसा कर होता है जो किसी एक ही व्यक्ति विशेष पर लगाया जाए, है ना, और उसी को वो कर पे करना हो, तो ये होते हैं भाई प्रत्यक्ष कर। इस क्वेश्चन का जो हो जाएगा वो राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलो आशा करता हूँ आप समझ गए होंगे। अब प्रत्यक्ष कर है, अब आपको बताना है प्रत्यक्ष कर इनमें से कौन सा है, है ना। जीएसटी है क्या नंबर वन, नंबर दो सेवा कर है क्या, नंबर तीन एसआईटी है क्या, या नंबर चार मनोरंजन कर है क्या। आप बताएं जरूर बिल्कुल, और इस क्वेश्चन का आप कमेंट में जरूर आंसर दें, ठीक है। और अगर आपने पूरी वीडियो देखी है तो आप समझ गए होंगे कि इनका इसमें से क्वेश्चन नंबर फाइव का जो है आंसर क्या होगा, ठीक है। देखो अब हम बात कर लेते हैं जीएसटी के बारे में। जीएसटी क्या है, भारत में एक जुलाई 2017 से जो है वो लागू हुआ था, ठीक है।
और आप पढ़ रहे थे BSc AIM WITH SHIVAM platform में, जो नंबर वन लर्निंग प्लेटफॉर्म है आपका, ठीक है। बहुत बेहतरीन तरीके से सारी चीज़ें हमने पढ़ी हैं। आप लोग ये भी डिमांड कर रहे थे कि सर भोजन पोषण एवं स्वच्छता जो B A B S C B com first year या फर्स्ट सेम में, बिल्कुल ये भी जो आपका minor subject है, तो इसकी भी हमने सम्पूर्ण डिटेल के साथ बहुत दमदार जो है वो क्लास दी थी। ऐसा नहीं है केवल objective क्वेश्चन ही नहीं करवाए थे इसमें, है ना, बहुत बेहतरीन ऑब्जेक्टिव भी क्वेश्चन करवाए थे और साथ ही में उसकी डिटेल्स भी हमने आपको प्रोवाइड कराई थी, ठीक है, जो यहाँ से सीधे सीधे एग्जाम्स में आने वाले प्रश्न यहाँ से हो जाते हैं, ठीक है। तो ये पार्ट वन था और ये food nutrition hygiene का पार्ट टू रहेगा, है ना, ये भी आप सब देख जरूर लें। इन सब की जो है लिंक हम डिस्क्रिप्शन में शेयर कर देंगे। बाकी प्लेलिस्ट भी बनाई जा चुकी है, आप प्लेलिस्ट जरूर विजिट कर लिया करें। B A B S C B com बिल्कुल जो परीक्षा होने वाली है 28 मार्च स्पेशल वीडियो जैसे हम कह सकते हैं, आपको तीनों जो कोर्सेस हैं B A B S C B com first second और फाइनल ईयर के स्टूडेंट्स के लिए मूल मंत्र जो है हमने दिए हैं। पूरा एनालिसिस करिए सारी चीज़ों को और बिल्कुल अपने अनुभव के साथ आपको बताया है कि 14 डेज़ की रणनीति कैसी रहेगी, आप कैसे पढ़ेंगे, है ना, क्या पढ़ें, किस चीज़ को आपको स्किप करना है, मनोवैज्ञानिक तरीके से पास होने की क्या ट्रिक्स हो सकती हैं और आपको कौन सी गलती नहीं करनी है, है ना। इतना बेहतरीन तरीके से पूरी जान लगा करके आपको ये वीडियो भी हमने बनाई थी, आप ज़रूर देख लें। बहुत सारे बच्चों का कमेंट्स आ रहा था कि सर ये भी विषय करवा दीजिए भारतीय संविधान, तो इसकी भी हमने बहुत धांसू क्लास जो है आपको दी है, है ना। और अगर आपको और भी क्लासेस चाहिए तो आप कमेंट करके हमें जरूर बताया करिए कि आपको कौन सी विषय की या कौन सी क्लास आपको चाहिए, ठीक है। objective questions का बाप बिल्कुल जो है हमने इसका नाम रखा था और सच में पूरी यूट्यूब की देख लेना, आप कंपेयर जरूर कर लेना, पूरे यूट्यूब पे बिल्कुल सबसे दमदार क्लास देने की हम कोशिश करते हैं, ठीक है। जनरल साइंस भी है, इसका हमने सिलेबस आपको बता दिया था, अगर आपको इसकी भी क्लास चाहिए तो आप हमें जरूर कमेंट करके बताएँ। salesmanship बिल्कुल बहुत बेहतरीन तरीका से salesmanship भी डिटेल बिल्कुल पढ़ाया है, है ना। कोशिश करेंगे इसकी भी जो वीडियो है ऑब्जेक्टिव या एमसीक्यू के फॉर्म में हम आपको डाल देंगे, बट डिटेल भी डालेंगे पर, ठीक है। चलो मैथमेटिक्स, अगर आप BSc 1st year के स्टूडेंट हैं तो आप मैथमेटिक्स में रेडियस ऑफ कर्वेचर अगर आप ये कंप्लीट करना चाहें तो ये भी आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। अगर हम बात करें वेक्टर इंटीग्रल में line integral, surface integral, volume integral, mathematics BSc 1st year के लिए ये, ये भी क्लास हमने आपको दी थी। विक्रय कला का सिलेबस भी हमने आपको बताया था और बोला था कि सारी क्लासेस जल्द आएंगी, दी भी हैं, ठीक है। स्वस्थ रहना आपका बहुत ज़रूरी है क्योंकि एग्जाम टाइम पे अगर आप अपना स्वास्थ्य खराब कर लेते हैं तो बहुत सारी दिक्कतों का सामना जो है आपको करना पड़ सकता है। इसलिए प्यारे बच्चों, सभी बच्चों से मेरा निवेदन है, निवेदन ही समझ लीजिए, आप स्वस्थ जरूर रहें, स्वस्थ रहना आपके लिए बेहद ज़रूरी है। साथ ही में किसी प्रकार का डर आप अपने मन में बिल्कुल मत बनाएं। एग्जाम क्या है, हो जाएंगे यार, बिल्कुल टेंशन फ्री होकर के, है ना, बहुत बेहतरीन तरीके से एग्जाम देने जाएँ। मैं भगवान से प्रार्थना करूंगा और बिल्कुल मुझे पूरा विश्वास है आप सभी बहुत ब्रिलियंट हैं, थोड़ी सी बस दिशा देने की आपको ज़रूरत है और कहीं ना कहीं मैंने वो भी काम कर दिखाया है। सब्सक्राइब जरूर कर लेना अपने परिवार को, BSc AIM WITH SHIVAM को, और साथ ही में शेयर जरूर कर देना उन दोस्तों को जिनको इस वीडियो की बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट है, है ना, क्योंकि आप अगर किसी का भला करते हैं तो आपके साथ भी क्या है, कहीं ना कहीं भला होता है, ठीक है। तो स्वस्थ रहिए और पूरी तरीके से अपनी पढ़ाई में व्यस्त रहिए, डर बिल्कुल ख़त्म कर लीजिए, एग्जाम का जो प्रेशर है बिल्कुल टेंशन फ्री होकर के एग्जाम देने जाइए। एग्जाम हॉल से मुझे बिल्कुल आशा है एग्जाम हॉल से आप जो है मुस्कुराते हुए बाहर निकल के आएंगे, ठीक है। चलिए तो फिर मिलते हैं इसी के साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।